लो गईज वेलकम एक कैसे हैं आप सब तो गाइज आज हम लोग वापस से खेलने वाले हैं एनर्जी जोई हैं जाते हैं आज हम लोग एक चीज को ढूंडने वाले हैं तो इसमें इसमें तो हर एक चीज यह एक सीटी में नहीं मिलता और यह भी यह सब है जो वो सब सब सेटी में नहीं मिलते लेकिन जो इधर टैंक तक है ना, यह सब के सब चीज सिटी में आराम से मिल जादी है, ठीक है, तो यह है गोल्डन प्लेइन, जिसका नाम है एर क्राफ, ठीक है ना, यह 77 के का है, तो यह भी, I think इस सिटी में होगा, वैसे तो हम चाहे तो इस सब भाई भी कर सकते हैं, बिकु सब्सक्राइब कर देना, यह एक प्लेइन है, तो प्लेइन नौर्मली सिटी पर मतलब रोड उपर तो नहीं ही खुंता मिलने वाला, जो रोड पर कार और बाइक घुमते हैं, वरना प्लेइन तो आकास में हुटता है, ना मतलब की हवा में, तो यह यह ही कह रहा हूँ कि व हवा में, मैंने आज तक इस गेम में एक भी प्लेइन या तो हेलिकॉप्टर को उटते नहीं देखा, यह बते लगए कि अगल वॉंटे लेवल ज्यादे होता है, तो हेलिकॉप्टर हमें मारने के लिए आ जाता है, तो तभी तो वह जरूरूर से मितलब की आएगा ना, ले हो सकता है लिए ना इसके लिए मुझे रगता है, बटियार गैरन्टी कुछ नहीं कि मिलेगा किनी तो सबसे मैं जाने वाला हूं मिलेटरी बेस की हो ठीक है मैं अमने मार्क कर लिए इदर से 700 मीटर जीतना है, तो इदर से एक बैट मिल चुका ये चाहता हूं, सबसे पहले मिल्लेटरी बेस में ठीक है ना प्रमेक बेस्ट बाइक है मिल चुकिये तो इसे लएक पूलीस की कार को मैं ने गल्जी से थोड़ा बहुत टच तो कर लिया था जिससे लिए अपने लिए अपने पूल पीछे पूलीस आ चुकिये ठीक है ना तो अब यार इन सबसे बजना पड़े गान कैसे बचे यह मैं सोच रहा हूँ यह यार हर जगा पे जाते हैं पूलीस तो आई ही जाती है अपने पीछे करते हुए तो सबसे पहले तो हमें इन सबसे पीछा चुड़ाना पड़े गानी यार मैं इस बाइक को भी छोड़ना नहीं चाथा मुझ यह बाइक सच में अच्छी यार इसके लिए ठीक है तो अभी 400 मिटर जितना है इदर से मिलेटरी बेस एंड जैन हम देखते हैं कि अधर वैसे प्लाइन होगा तो नहीं बट यार गैरंडी कुछ नहीं है कि छुपा कर रिखा भी हो सकता है मिलेटरी बेस के हैंगर ठीक है ना एंड यार इदर वापस एक पुलीस से मैं गल्जी से ठुक गया यार क्या ही करना मतलब तो मुझे यही नहीं समझ में आ रहा है आइधिंक अब मुझे वापस से इन से बचना पड़ेगा इधर दर पहुंच चुका है और इस इन सब को पता चल चुका है कि हम इधर है ठीक है ना तो आपसे अब दूसरी जगा पर जाना पड़ यार वोज हम है एनरजी जो ही ठीक है ना इधर तक वापस से आचुके हैं यार अपने बाइक पानी में जा चुके जब तो हम इसे बाहर नहीं ही निकाल सकते ना तो अब तो मुझे वैसे सबसे बेले पानी से बाहर निकलता हूँ एंड़ मैं इस पार चला जाता हूँ ठी पुलिष भी ज़ी है वेसे तो टूर आएंगे pista यार मणिरा कर तो चुरा सकते एसे पुलिष पीछे नहीं लगती ठीक है न तो चलिए पुलिष से बाइक को मोर लेते हैं जो कूल सबस्क्तित ओर प्लाइक जाते हैं झालिय्जे कूलने हैं मुझे जुठर फिरह हैं एक तो मिलता हूं इसके पास तो पोगी प्राइल के सामने से गई तो मड़ जाएंगे लेकिन इसमें से गए तो इधर सो खुछ नहीं थीद है तो इधर डोंगे दोनों के दूनों हैंकर पर जाकर मैं लेख लेता हूं जैसे तो आइंग पुलिस दो तीन स्टार के पीछे लगी चुकी है फर्स्टेंगर पे तो कुछ भी नहीं है इधर एक एमो पड़ी है तो वो ले लेते हैं इधर भी खास कुछ नहीं है यार मैं तो गिज़ चुका हूँ अब यह मुझे मात दें गाई थे बट हम मैं हमारा बास आर्मर है तो म अब जाना पड़ेगा तो दूसरी जगह कौन सी है यह मैं आपको बताता हूँ सबस्टार के पुलिस से पीछा भी तो चुड़ाना पड़ेगा इंस्टार ब्लिंग होना तो स्टार्ट होई तुके है आप देख सकते हो तो भी आइधिंग पुलिस तो चली ही जाएगी ठी के पुलिस इतना दूर तक नहीं देख सकती अब मैं आपको डूसरी जगह बताता हूँ कि दूसरी जगह कौन सी हो सकती है तो गाइस दूसरी जगह मैंना यह जगह मार्क के बिकूर इधर सब ब्लेक ब्लेक है अब इधर मैं कभी भी आइचिंग तो नहीं गया होगा तो मुझे याद तक नहीं है तो अब देखते हैं पुलीश आइचिंग अब जल से जल जाए तो हम फिर उस जगह पर जाते हैं तो अब देखते हैं इधर तक तो हम जाते हैं जब तक चल कर जा सकते हैं कोई कार मिल जाए लेकिन यार कार अगर हम चुराएंगे तो पुलीश पीछे लग जाएगी ठीक है इसे चाहम ठूड लेते हुच बाइट तो में वही जिक वापस से कने वाला हो इसे गिर रहा कि तो एक सूपर बाइक है तो जल्दी ही बहुच जलने ठीक है ना वह स्थोड़ी से फास्ट होती है तो चल यह पहुच जाते हैं फिर मैं आपको उधर मिलता हूँ इधर तो हम बहुत ही ज्यादा स्पीड के साथ पहुच चुक है अभी बस 100 मितर ही बागी है अब देखते हैं कि इधर वह प्लाइन होता है कि नहीं होता वैसे इस जगा पर एक बार आया हुआ हूँ लेकिन अब इसे ढूनना पड़ेगा कि इधर कोई प्लाइन है कि नहीं वैसे तो हमें पूरा ढूनना ही पड़ेगा एंड इधर भी नहीं ही होने वाला यार मुझे तो यह साही लगता है यह जदा ही इतनी से हैं इधर एक हैंगर है जो कि लोगड है तो लोग में तो नहीं होने वाला यार तो अब मुझे एक और जगा ढूनने पड़ेगी तो यह अब मैंने सोचा है यह जो ब्लैक है तो यह आइधिंक बीच टाइप है यह एरिया तो आइधिंक इधर हो सकता ह हाके प्लैन मुझे इसा लगता घ्री गृता है इंधर या इधर तो यह यार बीच पर उसकता है क्या मैं पताता प्ल्ए प्लैंब तो मुझे का मिशन बस चार्ट करके बोर्ट कर दूंगा ताक यह जोई उठ जाए ठीक है ना यह उठने का तब का नाम नहीं ले रहा इसके लिए और कुछ नहीं तो ठीक है आप इसे कैंसल कर देता है तो कुछ नहीं होगा यार हमें मिशन स्टार्ट ही करना पड़ेगा तो अब वापस से बाइक लेने पड़ेगी और वह जगह भी जैसा साथ सू मीटर ही दूर है वैसे तो बीच पर नहीं होने वाला बट ट्राइक करने में क्या जाता है तो यह सब में जगह है एक है मिलेटी बेस एक है यह जगह एक है बीच फिर इस लिए में में जगह कुछ है नहीं ठीक है ना इसके लिए एंड यार अब देख लेते हैं अभी तक तो वैसे मुझे दिखा है नहीं कार बाइक वैसे कार तो बहुत ही दिखिया बट यार पुलीस पीछा लग जाती है आपको बटावगा जैने यार पुलीस से पीछा चुड़ाना बहुत है ज्यादा म यार फाइनली मुझे एक बाइक दिखी जुके यार तो अब मैं बाइक लेकर चला जाओंगा एंड आइचिंग एक गेंस्टेर है फाइनल तो नहीं कह सकता बट आइचिंग एंड अभी दर से बस 600 मिटर जीतना ही दूर है तो आराम से पोट जाएंगे यह का बाइक मतलब बहुत ही ज्यादा फास्ट भी है ठीक है ना यह इस तरफ है तो इस जगह का रास्ता की जरसे यह तक मुझे नहीं पता बस मैंने मार्क कर दिया और यह तो इसी तरफ दिखा रहा है एंड आइचिंग यह सीधा ही जाकर खतम हो जाएगा यारी तर एक रास्ते जैसा कुछ तो गृण ग्रीन सा है तो जिस तरसा इंग हम जा सकते है ना एक यह रास्ता ही यह पेट से बटी है मैप में कम दिखा रहा है और यह तो यह भी एक रास्ता ही लेकिन मुझे तो नहीं लगता कि इदर प्लैन होगा लेकिन यह तो बहुत यह अच्छा है तो चलिए पूरा इस तरफ तो मैंने पूरा बीच गुम लिया इस तरफ तो मुझे कुछ भी नहीं दिखा अब जाता हूं मैं इस तरफ एंड मून देखो यार आप क्या ही खत्तर नाक लग रहा है अभी यार रात में रात में बीच पर आया हूं इस यह अजैना आ इए यार आम सब्सक्राइब करना पदाए गहां आपको कहते हैं कमें सवार हूं जो रहा हितुए ल्गते हने हैं तो मुझे और यार πड़ीत के लिगणा इदर भी कुछ नहीं था चैन इतर हमें मिला है बीच के उपर वहना बीच पर वैसे भी कोई बंदा तो है नहीं यार अब देख सकतो आई तिंग एक गोल्डन प्लेन ही है कितना ही खतरनाक लग रहा है यार इसका लूप देखो यार एक सेगा है यार यह तो दिखने में प्ल ब्रेक से पीछे ले लेते हैं यह है अपना रनवे अभी के लिए तो ठीक है ना मैंने अपने बाइर को इधर ही छोड़ दिया तो तैल यह बिना किसी देरी के इसा फुल करके सीधा ही उपर की तरह फुटा लेता है यार एक सेकंड में इसका तो टैक ओफ हो गया यार अच फूल ही स्पेड में देख सकते हैं इतना मेंदियो में इतना इतना फ्रस्ट आफ एगल उक्षे मैं यह इन लिखाता कि इंफ इकल विच गन था ईस्ट यह उनलिमिटटड गन है यार इसमें दो इसमें पुलीस पकड़ अगने है इसमें रहा यह में पर वन सेचीन मिल जात सब्सक्राइब करना बनता है आगे साप यह चल रहा है ना उसकी लुक देखो क्या ही आ सब्सक्राइब क्या ही स्पीड में जा रहा है अब यार मैं जोइस्टिक को टेट तक नहीं करूंगा फिर भी आगे दो जाता ही रहेगा ठीक है ना तो यह फीचर भी अच्छा एंड़ी जर धीमा कर दिया तो धीमा भी हो जाएगा तो अभी से लेकर जाने वाला है वैसे हम तो खर किस तरफ आइधिंक इसी तरफ कहीं पतो है मुझे घर तक मार्क करना पड़ेगा मुझे नहीं पता कि तरह है एंड़ देखते है अपना खर किस तरफ है या अमना घर इधर है गाई जी यसी यह रहा वैसे तो मैं इसके सिफ घर के और ही ले जा रहा हूँ बस घर प नहीं हो जाने वादा हमें उसी जगह पर जाके लेना पड़ेगा इसे तो चलिए अब इसे आई इसी जगह पर में नीचे उत्तार देता हूँ तो यह आज के वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगोए तो इस वीडियो को लेक कर देना चैनल मिले ने नेक्स रडियो में जैंक्स रुट